नाज़रीन, बड़ा इंसान, बेहतर इंसान वो है जिसकी महफिल में कोई भी इंसान खुद को छोटा महसूस मत करे। आपने बिल्कुल ठीक पहचाना है। आज हम बात करेंगे बाअसर पुरअसर Shakhsiyat के हवाले से कि कैसी आपकी पर्सनालिटी होनी चाहिए, Shakhsiyat आपकी कैसी होनी चाहिए जो दूसरों को अपील करे, उसमें कौन से करेक्टरिस्टिक्स आए। इन पर आज बात करने के लिए हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं Qasim Ali Shah साहब। इनको इनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम अस्सलाम जी, अल्लाह का शुक्र।
सर बताइए करेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे बाअसर Shakhsiyat के?
अच्छा, याद रखिए कि जिस तरह हर चीज़, दुनिया की हर चीज़ अपनी होने का सबूत देती है, यानी कहते हैं कि अगर आप एक दुनिया में एक ज़र्रे और छोटे से कंकर के बराबर जो बिल्कुल छोटा सा एक कक है उसको भी डिनाई करें तो वो आंख फाड़ के बता देता है कि मैं भी हूँ।
सही, ओ हो हो हो, ठीक,
यानी दुनिया की हर चीज़ अपना इजहार होने का करती है।
बिल्कुल,
इंसान अपनी Shakhsiyat से अपने होने का इजहार करता है। इंसान अपनी Shakhsiyat से बताता है कि मेरी जो Shakhsiyat है वो मैं किस तरह का इंसान हूँ।
हम्म,
देखो, किसी ने आपके अंदर घुस के आपकी नीयत को तो देखना नहीं है, किसी ने अंदर आपके झांक के आपके अंदर को तो तलाश करना नहीं है।
बिल्कुल ठीक, सही सही,
हमारा जब वास्ता लोगों के साथ पड़ता है तो हमें लोगों के रवैये, इखलाक, बातचीत, अंदाज, तौर तरीके, अतवार से पता लगता है कि कोई अच्छा शख्स है या बुरा शख्स है।
ठीक, सही,
प्रॉब्लम ये होती है नजफ कि बहुत से लोग जो उनसे हैं वो अच्छा होने के बावजूद अपने आप को प्रेजेंट नहीं अच्छा कर रहे होते।
बिल्कुल ठीक,
यानी अच्छा प्रेजेंट करना भी अपने आप को आना चाहिए। अगर आप अपने आप को अच्छा प्रेजेंट करना सीख लें, लर्न कर लें, तो आपकी ज़िंदगी बड़ी बेहतरीन हो सकती है।
हम्म, बिल्कुल ठीक।
और ये पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, पर्सनैलिटी Shakhsiyat और डेवलपमेंट उसकी बेहतरी, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एक पूरा आर्ट है। जिन लोगों को पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का आर्ट आता है वो कहीं ना कहीं फिर अपने आप को प्रेजेंट भी अच्छा करते हैं, शोकेस भी करते हैं, और उससे उनकी Shakhsiyat जो सी है वो दूसरों के सामने बेहतर भी रहती है।
अच्छा अच्छा, हम यहाँ पे अगर मैनर्स की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप गुजार रहे हैं ज़िंदगी, आपकी एक Shakhsiyat है, आपकी एक पर्सनालिटी है, इस पर्सनालिटी में मैनर्स बहुत ज़रूरी हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि दस मिनिमम वो मैनर्स बताएं लोगों को जो ज़िंदगी गुजारने के लिए, एक बेहतरीन Shakhsiyat होने के लिए बहुत ज़रूरी है।
अच्छा देखो, ज़िंदगी के हर शोबे के मैनर्स हैं।
जी
हर शोबे में सबसे पहले जो मैनर्स में आ जाता है वो आ जाता है आपका खाना पीना।
ठीक,
खाने पीने के मैनर्स हैं। खाने पीने के देखें इस्लामिक मैनर्स भी हैं। हमें मैनर्स का एक बहुत बड़ा सोर्स हमारे पास दीन है हमारा, यानी हमें बताया गया है कि राइट हैंड से खाना चाहिए।
सही, बेशक बेशक,
अच्छा, आज की जो मॉडर्न रिसर्च है वो एक बड़े मज़े का जवाब दे रही है। वो बता रही है कि जो हमारा माइंड है इसका जो पॉजिटिव पार्ट है वो तब ज़्यादा एक्टिव होता है जब हम राइट हैंड से खा रहे होते हैं। यानी राइट हैंड से खाया हुआ और लेफ्ट हैंड से खाया हुआ, ये रिसर्च साबित हो चुकी है कि राइट हैंड से जब आप खाते हैं तो वो राइट हैंड से खाया हुआ आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि आपके माइंड की पॉजिटिव एनर्जी उस फूड को रिसीव करती है।
ठीक, सही, क्या बात है, बहुत खूब, बहुत खूब,
अच्छा, इस तरह आपके जो जनरल मैनर्स हैं खाने पीने के, आपको प्लेट उठा के उतना डालना चाहिए जितना आप खा सकते हैं।
एक बड़ा ही गैर मुहज़्ज़ब जो हरकत देखी जाती है कि लोग शादियों पे, पार्टीज़ में अपनी प्लेटें ऊपर तक भर लेते हैं और उतना खाना उन्होंने नहीं होता, बाद में खाना ज़ाया जा रहा होता है।
सही सही,
फिर खाने में सबसे बड़ी तमीज़ तहजीब ये है कि आप खाने से पहले देखें कि प्लेट, चम्मच, चीज़ें मेरे पास पूरी हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं खाने लगाऊं और वो बाद में मेरे कपड़े ख़राब हो जाएं।
ठीक, हम्म,
सो नैपकिन का इस्तेमाल करना बड़ा बेहतर है, और अगर नैपकिन नहीं है तो आप बेहतर है कि ऐसे खाएं कि कम से कम टिश्यू पेपर रख लें कि आपके कपड़े ख़राब ना हो। सो छोटे छोटे मैनर्स खाने में वो आपको सामने रखने चाहिए कि किस तरह से मैं खाऊं, पीऊं, उठूं, बैठूं तो अच्छा लगूंगा।
बिल्कुल
खाने पीने के मैनर्स के बाद जो दूसरा मैनर्स की लिस्ट आ जाती है वो मैनर्स हैं दूसरों के साथ रिश्ता निभा करने के, कि कैसे आपने रिलेशंस को निभाना है।
ठीक, सही,
याद रखें, आपके रिश्ते केयर से निभते हैं, एहसास से निभते हैं, कुर्बानियों से निभते हैं, तवज्जो और टाइम देने से निभते हैं।
हम्म,
अगर आपको किसी को इज्जत देनी नहीं आती, रिस्पेक्ट देनी नहीं आती, वैल्यू देनी नहीं आती, आप किसी को अहम नहीं समझते, किसी को इंपॉर्टेंट नहीं समझते, तो फिर याद रखिए ये इंपॉर्टेंट ना समझना ये बड़ा काम ख़राब कर देता है।
ठीक है,
बहुत से लोग ऐसे नजफ होते हैं जिनको अंदाज़ा नहीं होता कि वो अपने रवैये से, अपने इखलाक से, शायद अपनी जल्दबाजी से किसी को हर्ट कर रहे हैं, किसी की इज़्ज़त नफ्स मजरूह कर रहे हैं, किसी की सेल्फ इस्टीम को लो कर रहे हैं।
ठीक हो गया, सही सही, ठीक,
सो आप जब सेल्फ इस्टीम को लो करते हैं, आप किसी को वैल्यू नहीं दे पाते, तो उसका नुकसान बड़ा होता है। सो इम्पॉर्टेंट ये है कि आप अगर प्रेजेंट करें तो आप अपने रवैये से हमेशा इज्जत दें, वैल्यू दें।
बिल्कुल ठीक। अच्छा, इसमें ये सारे मैनर्स आ जाएंगे अगर हम जेनेरिक की तरफ जाएं, जनरल की तरफ जाएं। अच्छा सर, मुझे बताएं कि पर्सनैलिटी का एक रोल होता है आपकी लाइफ में, अगर आप दूसरों पे इन्फ्लुएंस करना चाह रहे हैं या आपका है इन्फ्लुएंस दूसरों पर, तो आपकी एक पर्सनैलिटी का रोल होगा। क्या वो किरदार होगा जो दूसरों को इतना मतलब इन्फ्लुएंशियल कर रहा होगा और लोग आपकी तरफ अपील हो रहे होंगे? वो क्या किरदार होगा, वो क्या करेक्टर होगा, वो क्या पर्सनैलिटी होगी?
अच्छा देखो, एक बात याद रखना, दुनिया में हर वो शख्स जिसने साफ सुथरा लिबास पहना हुआ है, जो डिसेंट है, वो डिसेंट जो बंदा है ना, वो ज़्यादा अपील करता है।
सही,
गंदे लिबास वाला, गैर मुहज़्ज़ब लिबास पहनने वाला, वो किसी ने बड़ी अजीब बात कही कि अगर आ, कम कपड़े पहनना फैशन है तो दुनिया में सबसे ज़्यादा फैशनी कुत्ते हैं, <laughs> जानवर हैं, वो कपड़े नहीं पहनते।
हम्म, ओहो <laughs> बहुत खूब।
सो आपने अगर लिबास पहना है और वो लिबास शाइस्ता है, तमीज़ वाला है, तहजीब वाला है, डिसेंट है, और वो आपकी अच्छी पर्सनैलिटी को दिखाता है, आपके अच्छे शोबे को दिखाता है। मैं आपको एक ज़ाती मिसाल देना चाहूँगा।
जी जी,
मेरी मिसेज मुझसे अक्सर गिला करती हैं कि आप ज़्यादातर जो लिबास हैं वो सोबर पहनते हैं, यंग एज से पहन, शादी को भी बारह पंद्रह साल गुजर गए, तो मैं अपनी जवानी से डिसेंट लिबास का मैं आदी हो चुका।
अच्छा, हम्म, सही, हम्म,
और तो मैं उन्हें जवाब देता हूँ कि मोहतरमा मेरा प्रोफेशन ऐसा है, मैं टीचर हूँ, मैं सिंगर नहीं हूँ, मैं एक्टर नहीं हूँ, मैं कोई शोबिज़ का बंदा नहीं हूँ ऐसा सच, मैं प्रोफेसर हूँ, टीचर हूँ, मेंटोर हूँ, मैं बड़े लोगों का जो सा उस्ताद हूँ, तो मेरा लिबास शाइस्ता होना चाहिए।
हम्म।
सो आपकी प्रोफेशन के मुताबिक अगर आपका लिबास है, लोग आपको अच्छा महसूस करते हैं। सबसे पहले Shakhsiyat का जो दिखने वाला पहलू है वो आ जाता है, यानी लोग आप में बात आपसे बाद में करते हैं, लेकिन आपके ड्रेस को देख के पहले अंदाज़ा लगाते हैं कि बंदा किस प्रोफेशन का है और किस तरह का बंदा है।
ड्रेस कोड,
ठीक है जी।
बिल्कुल ठीक,
दूसरी बात आ जाती है वो आपकी सोच है। आपकी Shakhsiyat का सबसे अहम हिस्सा आपकी सोच होती है।
आपकी सोच।
आपकी सोच अगर मुस्बत है तो आपकी Shakhsiyat बड़ी अच्छी है, अगर आपकी सोच मनफी है तो आपकी सारी Shakhsiyat जो सी है वो ज़ाया हो जाती है। लोग अपनी सोच को मुस्बत नहीं रखते, सोच मनफी रखते हैं, नेगेटिव, शकी सोच, ऑप्टिमिस्ट नहीं होते, पुर उम्मीद नहीं होते, ना उम्मीद ना उम्मीदी उनकी सोच से, उनकी हरकतों से जाहिर हो रही होती है।
हम्म। ठीक, हम्म, सही सही,
सो सोच एक बहुत बड़ा जरिया है आपकी Shakhsiyat को दिखाने का।
बिल्कुल ठीक,
अच्छा, तीसरे नंबर पे जो आ जाती है चीज़ वो है आपकी आदत। आपकी हैबिट्स बताती हैं कि आप कितने ज़बरदस्त इंसान हैं। इंसान अपनी आदतों से पहचाना जाता है। वो आदतें उठने बैठने खाने पीने चलने हर चीज़ में वो आदतें शो ऑफ हो रही होती हैं और आदतों से पता लग रहा होता है ये बंदे की डेप्थ क्या है, इसकी पर्सनैलिटी क्या है, इसकी Shakhsiyat क्या है, ये किस तरह का बंदा है।
सही, हम्म,
बाज़ लोगों की आदतें ही नाकामी वाली होती हैं, बाज़ लोगों की आदतें ही कामयाबी वाली होती हैं।
ऐसा ही है।
मैं आज दफ्तर से उठा तो एक बच्चा मेरे पास पुराना मिलने मिले आया हुआ था। उसने कहा सर मुझे कोई ऐसी नसीहत करें जो आपने पहले ना की हो। तो मैं कहा तुम बुरा मना जाओगे, मैं तुमसे पहले इजाज़त ले लेता हूँ।
अच्छा, हम्म हम्म,
उसने कहा जी कर दें। मैंने कहा यार मैं तुम्हें इतने सालों से जानता हूँ, मैंने तुम्हें तुम में एक बहुत बड़ी कमी देखी है और वही कमी तुम्हें नाकाम कर रही है बार बार।
अच्छा,
और वो कमी क्या है? तुम्हारी आदत में इस्तिकामत शामिल नहीं है, तुम में डिटर्मिनेशन नहीं है, तुम में साबित कदमी नहीं है।
हम्म हम्म,
जब डिटर्मिनेशन नहीं है तो तुम अक्सर चीज़ों को आधा करके छोड़ देते हो। जब तुम आधा करके छोड़ते हो तो तुम्हारी Shakhsiyat जो सी है उसमें इस्तिकामत की कमी की वजह से नाकामी बार बार जाहिर होती है। यानी तुम कामयाबी के बिलीवर नहीं रह रहे, आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारा यकीन नाकामी पे ज़्यादा हो गया, कामयाबी पे यकीन तुम्हारा रहा नहीं।
सही, बिल्कुल। सक्सेस के लिए कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। अगर बात की जाए एक Shakhsiyat, एक प्रॉपर बाअसर Shakhsiyat की बात की जाए तो उसके अंदर बहुत ज़रूरी है कि आपको माफ़ी मांगना, दूसरों को माफ़ करना, आपकी पर्सनालिटी में असर्टिवनेस और आपको रैपो बिल्ड करना आनी चाहिए। ये बहुत अहम चीज़ें हैं।
बिल्कुल सही।
बहुत लोग, जिस तरह आपने भी बात की, कुछ लोग बहुत अच्छे होते हैं लेकिन वो प्रेजेंट नहीं कर पा रहे होते, और कुछ लोग इतने अच्छे नहीं होते लेकिन प्रेजेंट कर पा रहे होते हैं, प्रिटेंड कर पा रहे होते हैं।
दुनिया की हर दुकान का एक शोकेस होता है और उस शोकेस में उस दुकान का जो दी बेस्ट होता है उसमें रखा जाता है।
जी बिल्कुल ठीक,
आप कभी किसी फलों वाली दुकान पे चले जाएं, जो फल उन्होंने लटकाए होते हैं ना उस दुकान के सबसे दी बेस्ट फल होते हैं। आप किसी साड़ियों वाली दुकान पे चले जाएं, जो शोकेस है ना उसमें उस दुकान की दी बेस्ट साड़ी जो सी है वो दिखाई होती है उन्होंने।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल हम्म,
जूतों की दुकान पे अनारकली चले जाएं, जो उस दुकान के दी बेस्ट जूते हैं ना उन्होंने शोकेस में ज़रूर रखे होंगे। शोकेस इसलिए होता है कि आप अपना दी बेस्ट दिखाएं।
बाज़ लोगों में बड़ा कुछ दी बेस्ट होता है, वो अपने दी बेस्ट को शोकेस नहीं कर रहे होते।
सही। सही।
और होता क्या है, जब वो दी बेस्ट को शोकेस नहीं करते, अब ये सवाल एक अलग सवाल है नजफ के दी बेस्ट को शोकेस क्यों नहीं कर पा रहे होते।
ठीक है।
बाज़ औक़ात शाइनेस होती है, आपकी शाइनेस, आपकी हेजिटेशन, आपकी हिचकिचाहट जो Shakhsiyat में है, ये आपको इतना दबाती है कि आप अपना अच्छा दिखा ही नहीं पाते, आप मौका ही नहीं दे पाते किसी के सामने, आप मौका ही नहीं ढूंढ पाते कि मैं अपना अच्छा भी दिखा सकूं। अच्छा, दूसरा, अपने आप को शोकेस ना कर पाना बाज़ औक़ात प्रोफेशन ऐसा होता है।
अच्छा।
मेरे बड़े ऐसे काबिल दोस्त हैं जो सिविल सर्विसेज में हैं, जुडिशरी में हैं, पुलिस में हैं, बड़ी अच्छी पोस्टों में बैठे हुए हैं, और उनकी काबिलियत, उनकी जहानत, उनकी उनका इल्म, उनकी दानिश्वरी किसी से कम नहीं है, लेकिन नेचर ऑफ जॉब ऐसी है कि वो शोकेस नहीं कर सकते, क्योंकि आप job, government job, civil services के साथ, जुडिशरी के साथ या फौज के साथ रहते हुए अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर सकते, आपको परमिशन नहीं है, आपका बॉन्ड ऐसा, आपका एग्रीमेंट हुआ होता है कि आप शो नहीं कर सकते।
सही। सही। हम्म। सही। हम्म।
बाज़ औक़ात आप में फियर होता है, ये फियर ये होता है कि मैंने अगर अपने आप को प्रेजेंट किया तो लोग क्या कहेंगे, ये क्या कहेंगे लोग, ये दुनिया का सबसे बड़ा रोग बन जाता है।
अच्छा, कुछ गलत ना हो जाए।
और ये रोग का नुकसान ही होता है कि एक अच्छी काबिल Shakhsiyat होने के बावजूद आप आहिस्ता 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 अपने आप को इतना दबा देते हैं कि लोगों को पता ही नहीं लगता जंगल में मोर नाचा किसने देखा।
सही।